कि अभी ट्वेंटी फोर चुनाव आने वाला है तो बहुत जनता लोग ये कहता है कि डोमिनिक सर चुनाव करेंगे कि नहीं करेंगे, टिकट किसको मिलने वाला है, ये सवाल उठाता है आपके ऊपर पे। अभी जैसे कि अभी देखा जाए तो आ, उस दिन ई आर जो BJP में ज्वाइन हुआ गया था तो ज्वाइन होते समय भी आपको वहाँ पे ज्वाइन का समय नहीं दिखाई दिया है, ये भी आपका सवाल उठा है आपके ऊपर पे। और जैसे कि अभी सगाली में जो डिस्ट्रिक्ट पापुम पारे जो डिस्ट्रिक्ट मंडल प्रेसिडेंट उन्होंने भी रजिस्ट्रेशन किया है और सगाली में भी किया, उसमें भी आपको नहीं दिखाई दिया बोल के कुछ लोग ये चर्चा हो रहा था, उसको लेके आप क्या बोलना चाहेंगे सर?
सबसे पहले चुनाव करेगा या नहीं करेगा, ये सवाल तो मेरे हिसाब से किसी को भी मुझे नहीं करना चाहिए। 2019 में सभी को पता है हम लोग इलेक्शन जीते थे BJP, लेकिन BJP के दो कैंडिडेट होने का वजह से BJP ने BJP को हराया। उसको देखना बहुत ज़रूरी है, दो दो गुट होके। और अभी जो है 2019 के बाद, चुनाव के बाद मैंने निर्णय लिए हैं, ये दो गुट को एक गुट बनाना ज़रूरी है, जोड़ना ज़रूरी है। इसलिए मैंने सभी को आह्वान किया, जो BJP को छोड़ के चले गए 2019 चुनाव में, सभी को वापस आने के लिए। और मेरे बुलावा पर सभी ने वापस आया भी है। और तारहारी साहब जो हमारा प्रतिद्वंदी बन चुके थे, उन्हीं को भी मैं होम कमिंग करवाया। ऐसे परिस्थिति हमने उत्पन्न किया है कि विन विन सिचुएशन परिस्थिति उत्पन्न किया सगाली में। और दो टीम मिल के और कांग्रेस से भी बहुत लोगों को तोड़ के, प्रोमिनेंट लीडर्स लोग को तोड़ के हमने एक BJP स्ट्रॉन्ग टीम बनाया। और उसी स्ट्रॉन्ग टीम टीम स्पिरिट के चलते पंचायत इलेक्शंस में हम लोग उतर गया हमारे नेतृत्व में। और पहली बार 40 साल का राजनीतिक इतिहास में मैं सगाली का बात कर रहा हूँ, कांग्रेस से पंचायत राज को पहली बार BJP चुना है हमारे नेतृत्व में और हमारे स्ट्रॉन्ग टीम के सपोर्ट के साथ। तो इन पाँच सालों से मैं अपने पब्लिक से जुड़ा हुआ हूँ और जितने भी हमारे जो BJP के कार्यक्रम हैं, प्रोग्राम्स हैं, चाहे युवा मोर्चा का हो, महिला मोर्चा का हो, एसटी मोर्चा का हो, किसान मोर्चा का हो, माइनॉरिटी मोर्चा का हो, इन पांचों मोर्चों के जो जितने भी कार्यक्रम हैं मैंने नेतृत्व किया। और जितना भी रुपया पैसा ज़रूरत था और प्रोग्राम में आने को प्रोग्राम था, रुपया पैसा से लेकर के हर संभव मैंने समर्थन किया पार्टी को और मंडल यूनिट को भी। जितने भी जो मंडल में काम हुआ इन पाँच सालों में मेरा नेतृत्व में चला। अभी जो नया मंडल ऑफिस बना है इसमें भी हमारा हाथ है। और उसके पश्चात अब जो है।
लास्ट टाइम का जो दो गुट को एक गुट बनाया और पंचायत को चीन के हमारा अभी ग्राम चेयरपर्सन ज़्यादा है, ग्राम मेंबर ज़्यादा है और पब्लिक भी ज़्यादा है। अभी जो है Sagalee में हमारा विन विन सिचुएशन में है। और हमारे जो आपको पता है, हाल ही में जो पांच राज्यों का चुनाव हुआ इस देश में, किसका जीत हुआ? ये तो भाजपा का जो प्रचंड जीत हुआ, उसका अच्छा वेव जो देश भर में चला है और ये वेव अरुणाचल में भी लगा है। और 2024 में जो जनरल इलेक्शन होगा वो तो मोदी ही प्रधानमंत्री बनेगा, BJP ही इस देश में जीतेगा और वो वेव अरुणाचल में लगा है। और अरुणाचल में जो वो जादू जो चल गया है और यहाँ में भी हमारा ही सरकार वापस आएंगे। तो इसके चलते अभी Sagalee में जो हमारे पाँच साल का प्रयास जो है, जो जो मैंने तकलीफ किया, मेहनत किया है, रंग ला रहा है। और मैं विश्वास करता हूँ कि 2024 में Sagalee में बिल्कुल BJP विधायक बनेंगे और इन पाँच सालों के जो हमारे हजारों कार्यकर्ता का रोना धोना 2024 में बंद हो जाएंगे।
जैसे
खुशियाँ खुशियाँ लाएंगे 2024 में। और आपने जो दूसरा सवाल किया है कि किसी ने Sagalee में ज्वाइन किया है, देखो ज्वाइनिंग में एक BJP के सिपाही हूँ मैं, एक सामान्य ऑर्डिनरी BJP का वर्कर हूँ। एक वर्कर होने के नाते हमारा पार्टी में अगर कोई ज्वाइन किया तो ये बहुत अच्छा बात है। मैं दूर में रहते हुए भी मैं उनका बहुत दिल की गहराइयों से जो भी ज्वाइन किया है मैं welcome करता हूँ। और हाँ, आपने मुझे पूछा है कि आपको स्टेट ऑफिस में भी दिखाई नहीं दिया जब किसी ने ज्वाइन किया, और डिस्ट्रिक्ट ऑफिस में भी दिखाई नहीं दिया जब किसी ने ज्वाइन किया, और Sagalee मंडल ऑफिस में भी आपको दिखाई नहीं, नहीं, नहीं दिया जब किसी ने ज्वाइन किया। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मुझे जानकारी नहीं था, ना स्टेट मुझे जानकारी दिया, ना डिस्ट्रिक्ट दिया, ना मंडल दिया। मुझे जानकारी दो या ना दो वो वो अहम नहीं है मेरे लिए। एक कार्यकर्ता के लिए, एक वर्कर के लिए अगर कोई BJP में आता है तो मेरा काम है उसको welcome करना।
तो सर क्या लगता है अभी ये जैसे कि अभी इनकेस आपको अगर टिकट नहीं देके रोतू को टिकट देता है तो क्या आप उसको सपोर्ट करेंगे या फिर आपको टिकट देगा तो रोतू आपको सपोर्ट करेगा सर?
देखिए, मेरा मानना यह है कि इस बार 2024 में कुछ भी करके भारतीय जनता पार्टी का Sagalee में विधायक बनना चाहिए। मेरा आह्वान है, मेरा कॉल है सभी को, जो BJP टिकट मिलेगा उन्हीं को समर्थन करना चाहिए, चाहे क्यों ना Dominic Tadar हो। मैं तो एक कार्यकर्ता होने के नाते मेरे ओर से मैं राजनीतिक दावा नहीं कर सकता। पार्टी हाईकमांड हमको जो डायरेक्शन देगा मैं उसी को फॉलो कराऊंगा। अगर एंड मोमेंट में हमारा पार्टी हाईकमांड हमको कहेंगे कि आप पार्टी काम कीजिए, किसी और को कॉन्टेस्ट करने देगा Sagalee में, अगर ऐसा पार्टी हाईकमांड से मुझे अगर आदेश आएगा, मैं ज़रूर पालन करूंगा। जो टिकट मिलेंगे, जिसको भी दो, जिसको भी दे, मैं उनको समर्थन मैं ज़रूर करूंगा और भी भाजपा विधायक Sagalee में बनाने के लिए पूरा प्रयास करूंगा।
Thank you.